नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस साल tejas mk2 पर क्या-क्या अपडेट रहे, इसके डिज़ाइन में क्या-क्या चेंजेस किए गए, इसके फर्स्ट फ्लाइट के बारे में भी हम बात करेंगे, इसके जो टेस्ट होने वाले हैं उसके बारे में भी, और इसका जो प्रोडक्शन है और साथ में अब तक इसमें क्या प्रोग्रेस हुई है इस प्रोग्राम के बारे में हम पूरी डिटेल्स इस वीडियो में जानने वाले हैं। खासतौर पर 2020 में इसके अंदर क्या-क्या चेंजेस आए और अपडेट निकल कर आए उसके बारे में हम पूरी डिटेल से बात करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों भारतीय वायुसेना इस फाइटर जेट को बहुत ज़्यादा अच्छी संख्या में इस्तेमाल करने वाले हैं। और दोस्तों तेजस के मुकाबले जो भारत का tejas mk2 है इसका डिज़ाइन बल्कि एडवांस डिज़ाइन जिसमें कनार्ड विंग और ज़्यादा हार्ड पॉइंट उसको केवल एक साल में पूरा कर लिया गया। और साथ में दोस्तों अब अच्छी खबर ये निकल कर आ रही है कि इसकी जो मेटल कटिंग सेरेमनी है वो अगले साल अप्रैल में हो जाएगी। और दोस्तों ये अप्रैल में भी इसलिए थोड़ी सी डिले हुई है क्योंकि भारत में अगर आप देखते हैं तो 4 से 5 महीने तो ऐसे गए जहां पर बिल्कुल भी काम नहीं हुआ क्योंकि लॉकडाउन लगा रहा, नहीं तो ये जो सेरेमनी है ये जनवरी में हो जाती। तो दोस्तों tejas mk2 में इस साल जो अपडेट किए गए हैं उसमें सबसे पहले तो आ जाता है इसमें हम जो एरो इंडिया के दौरान दिखाया गया था, एरो इंडिया 2019 के दौरान कि स्मार्ट डिस्प्ले को इसमें एक तरह से ऐड किया जाएगा जिसमें बिग टच स्क्रीन डिस्प्ले होगी, साथ में मल्टीफंक्शनल डिस्प्ले भी इसमें लगी होगी। और इसे सबसे बड़ी बात यह है कि इसे भारत की इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बनाएगी और जो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है उसका इसमें I R S T system भी लगेगा, जो कि जो चाइना और रशिया सुखोई 35 इस्तेमाल करते हैं उनका जो I R S T system है उससे भी बेटर ये होगा। और दोस्तों इसमें 11 हार्ड पॉइंट होंगे जो कि जो कि पहले के तेजस से काफ़ी ज़्यादा है। और दोस्तों ये 11 हार्ड पॉइंट होंगे जिसमें 2 तो फ्यूजलाज पाइलोन पे होंगे और साथ में जो 6 है वे अंडर पाइलन के अंदर होंगे, साथ में दोस्तों 6 विंग टिप और एक जो है एयर इनटेक के लेफ्ट साइड में लगा होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ ये इसकी जो यूनिट कॉस्ट का एक तरह से बहुत से लोगों को डाउट रहता है कि इसकी जो यूनिट कॉस्ट है वो कितनी रहने वाली है। तो देखिए दोस्तों स्टार्टिंग में इसकी जो यूनिट कॉस्ट है वो रहेगी 65 टू 70 मिलियन यूएस डॉलर। जी हाँ दोस्तों, ये भी हालांकि एस्टिमेटेड है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का जो रक्षा विशेषज्ञ और जो खुद एच ए एल है उन्होंने 65 टू 70 मिलियन यूएस डॉलर के आसपास इसकी जो यूनिट कॉस्ट है उसे रहने का एक तरह से अंदाज़ा दिया है। और सबसे बड़ा अपडेट ये रहा कि भारतीय वायुसेना 108 की संख्या में जो tejas mk2 है उन्हें लेने वाली थी, लेकिन दोस्तों इतने सारे चेंजेस देखकर और साथ में जो इसके एडवांस डिज़ाइन को सामने रखा गया जिसमें कनार्ड विंग्स भी है ताकि ये मैन्यूवरेबिलिटी को अच्छे से परफॉर्म कर सके, तो ये संख्या 108 से हटकर 230 कर दी गई और आने वाले समय में इंडियन एयरफोर्स 230 tejas mk2 को लेने वाली है। दोस्तों जो ए डी ए है उन्होंने तो tejas mk2 का आर वी टू मॉडल या आप एक तरह से कह सकते हैं वेरिएंट सामने रखा, जो कि सेमी स्टेल्थी होने वाला था। यानी कि दोस्तों उसमें उन्होंने ये कॉन्सेप्ट सामने रखा था कि इसमें हम जो इंटरनल वेपन बे है उसको इंटीग्रेट कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों उसके ऊपर कुछ खास ध्यान नहीं दिया गया क्योंकि इंडियन एयरफोर्स सबसे पहले tejas mk2 को चाहती थी, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो इससे जो है tejas mk2 की जो Timeline है उसमें थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता था और जो डिले है वो भी देखने को मिल सकता था। तो इस कारण से उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, बल्कि जो सेमी स्टेल्थी फीचर है उसको देखते हुए जो tejas mk2 है उसके डिजाइन में ही थोड़े बहुत फेरबदल कर दिए गए, जिसमें से सामने से इसको थोड़ा सा ज़्यादा स्टेल्थ रखा जाएगा, जो स्टेल्थ फीचर है उन्हें इसमें ऐड कर दिया गया। और दोस्तों एडीए ने इसको एक तरह से यूसीएवी tejas mk2 को भी सामने रखा था, लेकिन इन सब कारणों की वजह से जो इंडियन एयरफोर्स चाहती है कि सबसे पहले वे tejas mk2 पर ही ध्यान दे, तो इस कारण से इन दोनों कॉन्सेप्टों पर इतना खास ध्यान नहीं दिया गया। इसके बाद इसमें जो अपडेट किए गए तो देखिए दोस्तों सबसे पहले ये 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट होने वाला था, लेकिन एमका के एवियोनिक्स को देखते हुए जो twin engine deck based fighter jet है उनको देखते हुए ये 4.5 प्लस प्लस जनरेशन का फाइटर जेट होगा, क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा एडवांस एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया जाएगा। तेजस में फिफ्थ जनरेशन का जो रडार रिसीवर टेक्नोलॉजी है उसको इंटीग्रेट किया जाएगा, साथ में मिसाइल वार्निंग सिस्टम वो भी फिफ्थ जनरेशन के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। इसमें वाइड डिस्प्ले सिस्टम का यूज़ किया जाएगा और इसमें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर जो सूट है जो कि एमका के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा और उसी को कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए जो tejas mk2 है उसके लिए भी बनाया गया है। और 2022 तक उत्तम ए एस आर रडार वो मास प्रोडक्शन में होगा और उसी समय जो भारत का tejas mk2 है वो भी बनकर तैयार हो चुका होगा। और जो उत्तम ए एस आर रडार है उसकी रेंज 250 किलोमीटर होगी और उसके अंदर लगभग 1200 से ज़्यादा टी आर मॉड्यूलर्स है और उनको 1500 की संख्या में करने की पूरी आशंका है 2022 तक। उसके बहुत सारे जो टेस्ट है वे भी कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से एयर टू ग्राउंड और एयर टू एयर जो मुख्य टेस्ट होते हैं उनको कंप्लीट कर लिया गया है। और इसके बाद उसका एम के टू वेरिएंट होगा जो कि साढ़े चार सौ किलोमीटर की रेंज रखता होगा। और दोस्तों इसमें साइड स्टिक कंट्रोल डिस्प्ले का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि इस फाइटर जेट के कंट्रोल, ऑटो पायलट, एयर रिफ्यूलिंग और एयर टू ग्राउंड अटैक और एयर टू एयर अटैक में मदद करेगा, जिससे कि पायलट को और ज़्यादा आसानी रहेगी। इससे ये बड़ा फायदा होगा कि फाइटर जेट को उड़ाते समय पायलट फाइटर जेट को ना उड़ाने पर ध्यान दे करके वो अपने सामने टारगेट पर ध्यान दे सकेगा। और नेक्स्ट जनरेशन का हेड अप डिस्प्ले का इसमें इस्तेमाल किया जाएगा और वाइड एंगल जो होलोग्राफी डिस्प्ले है वो भी इसमें होगी। और दोस्तों इसके बाद एडीए इसका जो डिज़ाइन है उसने इसको कंप्यूटर सिमुलेशन से बनाया है। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि इसमें भारत का बहुत ज़्यादा टाइम बचा। तो दोस्तों इसके बाद बारी आ जाती है जो इसकी हर एक स्क्वाड्रन होगी उसके 75% फाइटर जेट हमेशा वॉर के लिए रेडी रहेंगे, यानी कि दोस्तों वे हमेशा युद्ध के लिए रेडी रहेंगे, जो कि इंडियन एयरफोर्स की सबसे ज़्यादा बड़ी रिक्वायरमेंट होती है, जिसको बहुत कम फाइटर जेट अब तक एक तरह से पूरा कर पाए हैं। और अगले साल जो अप्रैल है उसके हिसाब से जो अभी रिपोर्ट्स निकल कर आई है, जो अप्रैल में इसकी जो मेटल कटिंग सेरेमनी है वो एक तरह से हो जाएगी और आने वाले 18 मंथ्स के अंदर आपको पहला Tejas M K two L S P देखने को मिलेगा। और दोस्तों 2023 की शुरुआत में जो Tejas M K two fighter jet है इसकी जो फर्स्ट फ्लाइट है वो हो चुकी होगी। हालांकि जो Tejas M K two fighter jet है ये 2022 के एक मिड में एक तरह से रोल आउट कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें जो टाइम लगेगा वो लगेगा इसके अंदर electronic warfare system, digital fly by system और जो कंट्रोल सिस्टम है, नेविगेशन इक्विपमेंट्स है और on board oxygen generator system है, उनको इसके बाद इंटीग्रेट किया जाएगा। तो इस कारण से इसकी जो फर्स्ट फ्लाइट है ये उसके लिए 2023 की शुरुआत तक ही रेडी होगा। और दोस्तों इसमें जो, जो भारत के पार्ट्स हैं वे 80% है, यानी कि इसे भारत खुद से 80% बना रहा है। इसमें जो विदेशी सिस्टम है वो भी बहुत ज़्यादा कम है। सबसे पहला तो मेन है इसका इंजन, वो विदेशी है, अमेरिका का जनरल इलेक्ट्रिक्स का एफ फोर वन फोर इंजन, और साथ में कुछ इजराइल के हथियार और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम का इसमें इस्तेमाल किया जाएगा। बाकी 80% ये भारत का खुद का होने वाला है। और दोस्तों जो इजराइल के बेहतरीन वेपन है जो कि भारत के वेपन से भी थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, केवल उन्हीं का इसमें इस्तेमाल किया जाएगा। नहीं तो भारत के पास खुद की अस्त्रा मिसाइल सीरीज है जिसके अगले साल भारत टेस्ट भी करने वाला है, जो भारत की अस्त्रा एम के टू मिसाइल होगी। तो दोस्तों ये तो कुछ अपडेट रहे जो कि 2020 के अंदर इसमें किए गए थे, लेकिन अब मेन बात आ जाती है इसकी फर्स्ट फ्लाइट और इसके प्रोडक्शन और इसके टेस्ट पे। तो देखिए दोस्तों इसके जो पार्ट्स हैं वे प्राइवेट सेक्टर मिलकर बनाएगा, जो इसके विंग्स हो गए, टेल्स हो गए, स्टेबलाइजर हो गए और जो इंजन है वो अमेरिका से आएगा। तो जो एच ए एल है उसको केवल इसकी असेंबली ही करनी है, बाकी सब काम जो प्राइवेट सेक्टर है वे करके देंगे। तो इस हिसाब से अगर इसका जो तेजस एम के टू की जो Timeline है वो एक तरह से फॉलो की जा रही है अगर देखा जाए। और जो भारत के अंदर जो डिले देखने को मिला तेजस, जो भारत को आठ तेजस बनाने थे, तो सबको पता है कि उसका कारण कोरोना वायरस था, क्योंकि दोस्तों ये कोई ऑनलाइन काम तो है नहीं जिसे आप घर बैठे कर सकते हो। और आप सबको पता है कि लॉकडाउन की वजह से किसी को भी बाहर नहीं निकलने दिया, और इवन जो फ्रांस के अंदर जो राफेल फाइटर जेट है उनकी प्रोडक्शन लाइन तक रुक गई थी, तो भारत की जो प्रोडक्शन लाइन है वो तो उनसे बहुत ज़्यादा पीछे है अगर देखा जाए। तो इस कारण से ये डिले देखने को मिला। और अगर जो अपडेट्स देखे गए हैं उनके हिसाब से जो तेजस एम के टू है वो सही चल रहा है, बस थोड़ा सा डिले है वो भी कोरोना वायरस की वजह से हुआ है। जो मेटल कटिंग है वो जनवरी या फेब के मंथ में होनी थी, लेकिन उसे जो अप्रैल में एक तरह से कर दिया गया है। और साथ में आने वाले समय में एच ए एल एक और प्रोडक्शन लाइन बनाने वाली है और इसके बाद जो उनकी एक प्रोडक्शन लाइन है वो भी खाली होने वाली है। तो प्रोडक्शन लाइन को एक तरह से थोड़ा सा इंक्रीज किया जा सकता है जो प्रोडक्शन रेट है। तो चलिए दोस्तों आपके वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, और साथ में आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।